ये देखिए, आज हम ramnagar pul के नीचे आए हैं और देखिए जो ganga नदी है, ये ganga नदी बह रही है। ganga नदी दो मतलब banaras के दो हिस्सों को जोड़ने का काम करती है कि banaras, इस ganga नदी के एक किनारे पर ramnagar है और एक किनारे पर banaras है। जो ये नदी है उसमें एक संबंध का काम करती है दोनों के बीच। और जो ये ऊपर pul है ये एक और अच्छा रिलेशन बनाता है उन लोगों के लिए जो banaras और ramnagar के बीच में ट्रैवल करते हैं।
ये देखिए पहले pul बन गया है पूरा, यहाँ से लेके देखिए उस साइड भी आप देखिए पूरा बन गया है। ये पहले इसके नीचे पीपा pul होता था। पीपा pul का मतलब जो एक मतलब लोहे का या लकड़ी का जो एक कनस्तर नहीं होता है, मतलब ढोलक की तरह होता है, तो ये पहले नीचे रहता था, आने जाने में दिक्कत होती थी, उससे कोई मतलब बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होती थी, काफ़ी भीड़ आ जाती थी। कोई भी pul बनाने से पहले पीपा pul बनाया जाता था और अब काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। और पहले थोड़ा सा डर लगता था पीपा pul जब में जाने में, अब इसको pul को देख के काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये एथर को अब boating करना है, इसलिए काफ़ी मुझे परेशान कर रहा है, इनको boating करना है। और ये चाचू के साथ जा रहे हैं, boating करेंगे। इनको वाटर ट्रांसपोर्ट देखना है। pul के ऊपर काफ़ी गाड़ियाँ चल रही हैं तो उसको ऐसा लग रहा है कि
आज मैं कुछ लेने आई हूँ नदी के किनारे, तो मैं भी आपको दिखाऊंगी आगे की वीडियो में क्या लेने आई हूँ। तो ये देखिए बोट लगे हैं, इसमें आप boating कर सकते हैं। ये ramnagar है, यहाँ पे बगल में ही ramnagar kila भी है, जो क्या राजा नरेश बलवंत सिंह का महल है यहाँ पे। और ये देखिए वो किला आप देख रहे हैं, ये देखिए जो किला देख रहे हैं, ये राजा नरेश बलवंत सिंह, यही नाम था शायद, मुझे जहाँ तक ध्यान आ रहा है। ये उन्हीं का किला है। इसके पीछे जो वो ghat देख रहे हैं ना, वो tulsi ghat उसको बोलते हैं। मतलब इसके पीछे का जो ghat है वो tulsi ghat है। और ये देखिए, मैंने बताया ना कि banaras में सिर्फ आपको ghat ही देखने को मिल सकते हैं, ghat ही ghat. और बहुत ही सुंदर दृश्य होगा, देख रहे हैं, इतना बढ़िया लग रहा है, वाह।
ये देखिए ये मोटर बोट है, मतलब आप तीन तरीके से मतलब मेनली boating कर सकते हैं, एक मोटर बोट से और एक खुद ही जैसे उसको खिया जाता है जो नॉर्मल बोट होती है, और एक बोट और होती जो पैंडल वाली होती है जिसको आप बहुत काफ़ी मेहनत लगती है उसको, मतलब मज़ा तो आता है बट काफ़ी मेहनत लगती है। तो ये मोटर बोट है, इसमें कई लोगों को एक साथ लेके आप मतलब नदी में boating हो सकती है, एक साथ कर सकते हैं। मोटर से ये चलती है। जब ये चलती है तो इसके आसपास काफ़ी लहर होती है। जैसे अगर मोटर बोट जा रही हो उसके बगल आप नॉर्मल जो ये नाव देख रही हैं, अगर इससे आप जा रहे हो तो पूरी बोट ऐसे हिलने लगती है बहुत ज़्यादा, ऐसा लगेगा क्या हो गया है नदी के अंदर। तो इसका प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है मोटर बोट का। तो ये देखिए बोट ढेर सारी यहाँ पे लगी हैं। अब ये देखिए नाव देख के मुझे मतलब ऐसा ख्याल आ रहा है कि नाव जो है हज़ारों साल से हमारे यूज़ में है, हज़ारों साल से हमारे आसपास हैं। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट अदा करती हैं हमारे लाइफ में। जैसे देखिए बोट आज से नहीं, हम लोग बहुत साल पहले से बहुत सी कहानियाँ सुने होंगे केवट की और बहुत सी, लेकिन देखिए बोट का जो चलन है वो अभी तक गया नहीं, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसके लिए हम नाव पे ही डिपेंड हैं, है ना। छोटी।
तो देखिए जो ये सीढ़ियाँ उतर रही हैं, ये जो नदी के किनारे जो उतरती हुई सीढ़ियाँ होती है ना, इसी को ghat बोलते हैं। ghat का मतलब ये होता है कि जो सीढ़ियाँ उतर रही हो नदी के साइड। तो फाइनली मैं थक गई हूँ, आपको इधर का व्यू दिखाती हूँ। देखिए फिलहाल आप नीचे का देखिए, ये मुझे दिखाओ, फिलहाल मैं घूम के आ जाइए आप लोग।
ये देखिए पूरा मछली बाजार है, अच्छा लग रहा है देख के। ये कौन सी है, कौन सी है?
रोहू है, प्यासी है।
अच्छा रोहू और प्यासी। ये देखिए रोहू और प्यासी है ये।
तो फाइनली ये देखिए मैं मछली ख़रीदने आई हूँ। ये नदी के किनारे ही मछली बाजार लगता है, वहाँ से मैं मछली, काफ़ी वैरायटी है मछली की, मैं मछली ख़रीदने आई हूँ। अब मैं वीडियो को यहाँ पे एंड करती हूँ और आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और वीडियो को आप लोग लाइक करिए और शेयर करिए और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, क्योंकि बहुत से ऐसे लोग हों जो वीडियोस को देखते तो हैं बट सब्सक्राइब नहीं करते हैं, लाइक नहीं करते हैं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है प्लीज़ सपोर्ट करिए और नए ब्लॉग में मिलते हैं, तब तक के लिए आपको नमस्कार।